अभी मैं आपको sum of composite number up to 20 by AP method से पढ़ाने आपके तो पहले बात मैं लिख देता हूँ टॉपिक का नाम sum of composite number up to 20 और इसको solve करने से पहले या find करने से पहले वे value हमें का करना है verify करना है कि जो given sequence दिया रहेंगा क्या वो API या नहीं है ठीक है composite number मतलब क्या होता है पहले वो हम जान लेते आएसा number जिसके factor more than 2 हो ठीक है पर 4 जो है 4 कितने में जाएंगा 1 में भी जाएंगा 2 में भी जाएंगा और 4 में भी जाएंगा मतलब composite number के शुरुआत किते से हो रही है 4 से 4 से शुरुआत होंगी then 5 रहेंगा क्या नहीं then 6 रहेंगा क्या बिलकुल क्योंकि वो 1 के table में आता 3 के table में आता खुद के table में आता 1 के और खुद के ठीक है table में आता है then 7 रहेंगा क्या बिलकुल नहीं क्योंकि वो उसके factor कितना है 2 ही है उसके बाद 9 रहेंगा क्यों क्यों आता 9 1, 3, 9 तीन factor हो गए then 10 भी आएंगा कहा तक के जाएंगा ये 20 तक कि 20 के भी factor निकल सकते 2 है 10 है 1 है 20 खुद है तो ये जो है ये तो क्या होगा अब ये पहला term हो गया ये second term हो गया third term fourth term पहला हमें करना है verify करना है कि is it ap or not अगर ये अपन अपना usual method जो है पहले ये ये तरम से ये निकाल लेंगे then some of ये तरम में put करके value find कले बट पहला हमें पता तो करना पड़े है कि ये ये ap है या नहीं तो ap क्लिका कर देंगे d जो common difference है a2 मानस a1 a3 मानस a2 और a4 मानस a3 मतलब a मानस a ये मानस a ये मानस a कर दो put value क्या जाएंगा 6 मानस 4 हो जाएंगा then 9 मानस 6 10 मानस 9 6 मानस 4 2 9 मानस 6 3 10 मानस क्या ये sequence AP है क्या इसके जो common difference है सभी same है बिलकुल नहीं है मतलब ये AP नहीं है therefore जो इसके formula है AN equal to A plus N minus 1 into D या sum of formula 1 by 2 A plus A या या 2A plus N minus 1 into D ये applicable रहेंगा क्या इसके उपर बिलकुल नहीं रहेंगा तो इसके last one का लेख देंगे it is not an AP but still हमें इसका value पता करना है तो हम एकी AP के method से ये उस नहीं करेंगे हम क्या करेंगे सारी values लिख देंगे then थोड़ा time लगेंगा but सभी को जैसे plus करके हमें क्या करना पड़ेंगा solve करना पड़ेंगा ध्यान रहेंगा कैसे solve करना पड़ेंगा ये जैसे हमने even number के लिए find के odd number के लिए find कर ये इससे find नहीं होगा तो इसको सारी values लिख के अमें क्या करना पड़ेंगा find करना पड़ेंगा ध्यान दीजेगा अगर वो AP है तो directly बहुत shortcut से मिल जाते है अपने को values अगर वो AP नहीं है तो आपको वो plus minus करना पड़ेंगा जान रहेंगा आपको या अगर वो GP होता GP में क्या होता है जैसे कि हम check करते GP अगर नहीं है क्या आजाएंगा ये 82 by 1 मतलब 96 by 4 कितना आजाएंगा ये 3 by 2 वैसे 9 by 6 कितना आजाएंगा 3 by 2 बट 10 by 9 क्या 3 by 2 आएंगा नहीं आएंगा मतलब भी क्या है GP भी नहीं है तो इसका value हमें का करना पड़ेंगा सभी को लिख के sum up करके value बताना पड़ेंगा समझा आपको अगर आपको ऐसे ही topics related वीडियो चाहिए लाइक किजे, share किजे, comment किजे कमेंट बॉक्स में और आपको जो वीडियो से ही वो topic का नाम दिखिए थैंक यू